आज अलेकों कैसे हैं आप साथ आज हम बना रहे हैं स्टैंसल बार चीक है इस तैंसल के लिए यह दिखें आपने अपना काटबूर्ड रखना है काटबूर्ड के ऊपर को इस रख कपड़ा पुराना लेकिन थोड़ा मोटा हो मोटा मतलब कि उस पर जब आप काम करें ना तो तो वह सोस्ट हो इतना नहीं सिर्फ जैसे सिंगल कपड़ा या डबल कपड़ा करके नहीं बचाना कोई इस तरीके से मोटा कपड़ा यह देखें यह इसकी मैंने चार तैकर के बचाई है तो यह काफी मोटा है ठीक है अब इसके ऊपर मैंने अपना फैब्रिक रखा है को अरिया कुझ आगर क्टेबर नियुक ले लख लिए नहीं होंगी ठीक है श्राश कामके lata gmin करे ताशक करकर काम करते हैं इसके लिए सौफ्ट हो ला उस सबस्ति जगह नहीं है तो आपिस परीके से खुच जगा को त्यार करेंगें जैसे मैंने तरीके इसको थोड़ा सा बढ़ा करके बना रही हूं इक चोटी भी लिए है के अगर कि हम उस जरूर है पढ़ी हुम सोटा भी उस कर लेंगे आप इसके उपर कोई भी थ्रेट इस तरीके से इसको टाइट करके यहां से बांट लें ठीक है ये आपकी पोटली त्यार है ठीक है इससे हम कलर अप्लाइब करेंगे मैंने त्री कलर बनाए हैं बिल्लू कलर ब्लैक कलर और आथशी कलर ये मैट कलर है बिल्लू और ब्लैक और आथशी दोनों फर्ल कलर है ठीक है फिलहाल मैंने कोई और कलर नहीं बनाया मैं वही कलर शूज कर रही हूं फैब्रिक पैंट वाले ठीक है इसको सिंपल उसी तरीके से बनाया है जैसे हम फैब्रिक पैंट कलर बनाते आपने करना है यहां आपने कलर लिया यह यह प्रेय है आपके पास यहां आपने उसको यूं इस तरीके से यह मैं रखके दिखाती हूं यह देखें यह इसके उपर कलर है यहां आपने पेले कलर लेना है फिर किसी दूसरा जो आपने ट्रेय वगारा में जो फॉम रखनी है फ इस तरीके से प्लोज करके दिखा रही हूं आप लोगों को ठीक है ये इसको दबा दबा के यह हूं अगर नीचे का एरिया सोफ नहीं होगा तो आपका अच्छा नहीं बनेंगा ये भी मैं बता दू ठीक है ये दिखें ये ड्रैक्ट कलर ऐसा है आपने प्लाई नहीं करना प भी ज्यादा होगा मांदो तीन दफ़ा लगा के उसके बार आस्ता आस्ता अगर आपका ये फिक्स नहीं होगा एरिया मतलब ज्यादा टाइट होगा सोफ नहीं होगा तो आपका वर्क अच्छा नहीं आएगा ठीक है जैसे मुझे किसी एक स्टूडन ने दिखाया भी था काम ना अच्छा होने की बज़ाई ये थी ये देखें आपने सिर्फ इसके जिस जहां जहां आपको चाहिए सिर्फ आप उस वाले बोक्स में कलर अपलाई करेंगे सारों में एक साथ नहीं करना है ठीक है ये देखें यहां इस तरीके से हम इसको पहले अपना सैट कर करेंगे से हमारा कलर एक दम से ज्यादा नहीं जाना चाहिए उसके बाद ये देखें यह बिल्कुल प्रेस करके यूँ यूँ जो से नहीं मानना आपने एक दम से नहीं मानना ठीक है आराम आराम से ये देखें उठाना है बज़न देना है प्रेस करना है फिर उठा लेना ह तो लाजा मैं ये सिंगल शेड के साथ कह रही है तो इसमें पूरे लीव को ये जो भी पूरा हमारा मोटी वे हम इसको टुबर सकते जाएंगे अगर आपको कहीं लगे कि मेरा कलर नहीं हुआ महां आपने दोबारा लगाना है इस तरीके से प्रेस करके ये कौन है बहुत ज्यादा कलर आपने एक दम अपलाई नहीं करना बिल्कुल भी क्योंकि उस्ता उससे आपका कलर अंदर से जाएगा बहुत कम कलर लेके आस्ता आस्ता कि इन चार्ट दफ़ा भले की जगा पर आपको ट्राई करने पड़े अपलाई करने के लिए लेकिन ज्यादा एक साथ नहीं यह देखने इस तरीक से जो छोटे होंगे वह तो एक दफ़ा में हो जाएंगी यह और बच रहे हैं चल्क हो चल्क हो बचल्श करने हैं कि इस तरीके से आपने इसको अपलाई करते जाना है मीदिया समझ आ गई होगी इंशाला नेक्स पार्ट अगली वीडियो में देती हूं जजा करें अलेकों यह देखें इसको हाफ बनाया है कि अब देखते हैं इसको हमास्ता से उठाएंगे अपने कप्रे के उपड़नी से आउत रखें और इसको राम राम से अठाटे जाएं यह देखें ठीक है यह हमारा बन गया है अच्छा इसमें आपको एक तीस थोड़ी सी और क्लियर कर दूँ कि अगर यह फूल और ज्यादा फॉम होती हमें कि यह देखें इसमें से ज्यादा है इसे कम होनी चाहिए ठीक है एक तो शायद मैंने भी बहुत टाइमाद बनाया है लेकिन नहीं मुझे भी लग रहा है मेरा यह भी और सॉफ्ट होना चाहिए तो इसका मैं कुछ करती हूं से इंशालला साइकिंग शेड में हम इस चीज क और बितर करेंगे क्योंकि उसे आपको यह भी पता लगेगा कि सुफ जगा का होना कितना जरूरी है ठीक है अब हम इसके थोड़ी सी फणिशिंग ब्रेश के साथ देंगे जो मतलब इसकी साइड़े हैं वहां से हम जो फणिशिंग देंगे वो थोड़ी ठोड़ी जहां ज सिंपल अपना जो भी मोटिफ है उसके साथ से एक फिनिशिंग लाइन ब्रश के साथ बाद में टैच लाजमी देना है उससे यह होगा साइड यह देखें यह लीड में क्लोज करके दिखा रही हूं यह देखें इसमें जो भी मसले थे वह हमने सोल्क कर दिये इसी तरीके से मै तो आप अप यह चीजड़ करते चाएं यह देखें का कहीं से भी में चेफ यहां से हैं नोत बनेगी वामने घर्लinky के साथ बिना लिए तो ज्यादा अच्छा बनेंगा जितनी ज्यादा सोफ्ट होगी उतना ज्यादा अच्छा बनेंगा, ठीक है यह दिखें, इस चीज़ से टेंशन नहीं लिजिएगा, कि सिर्फ इस टेंसिल के साथ हमारा प्रेफेक्ट नहीं बना, इन्शालला, आप जब ब्रश के साथ रिका साथ का उस का न काटा होगा थीख से थोड़ा सा स्कीट कर लेते हैं कि ये इसी तरह था ये लीफ और इसका यूज भी में आपको बतातु हूँ आपने इसको भी फैब्रिक पैंट की तरह थिरी मंथ धाई मंथ मतलब अगर आप इसको बोश करने से बचा लें बेशक यूज करें लेकिन वोश करने से बचा लें तो फिर हंडिट परसंट होता है कि आपका कलर कभी भी नहीं ह फिर अलर्के निकल जाने का खत्रा होता है यह नहीं के नहीं होता ठीक है फैब्रिक पैंट हमेशा आफटर तू यह कम से कम भी टू और ज्यादा से ज्यादा चुब बहतरीं रेजल्ट है ना जिसको कहते हैं हंग्रेट परसंट रेजल्ट वो मैंने जो जमा के देखा है त स्क्रीन पैंटिंग हो फैब्रिक पैंट में कोई भी है आप उसको आफटर थ्री मंथ अगर थ्री मंथ का टाइम दे देंगे ना वो कलर आपका हो जाएगा कि वो फिर किसी भी तरीके से निकलेगा नहीं ठीक है आप देख रहे हैं कैसे ब्रश के साथ इसको पूरे को जो पूरी मतलब थे इसमें पॉइंट हमारे क्लेर नहीं थे हमने कर दीने हैं ठीक है इसी तरीके से आपने पूरा अपना मोटिफ एक रफ़ा लास्ट टच लास्मी ब्रश के साथ देना है इस तरह होने की दोई वजा होती है अगर आपका स्टैंसल अच्छा कटा है बिलकुल नफास्त के साथ तो एक तुसमें कट-कट लगे हुए हैं वो विलकुल स्टैट नहीं कट आपसे उसमें जो भी मोटिफ वाबने काटा है तो प्रॉब्लम होती है और सैकंड प्रॉब्लम होती है कि जिस एरिया पर आपने उसको बनाया है वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट यह नहीं है एक इंसीटोट वगारे में जब हम जाते हैं। उसमें कर रषी फर्वं कंप डाल इसको आपने अपकर प्रोब्लम्स आप लगे Canalी है तो इसका मतलब है नहीं बना ठीक ठीक है और अगर बहुत कम है जैसे इसमें कम है इसमें बहुत ज्यादा नहीं है तो इतने आप इजी ली ब्रश के साथ कवर कर सकते हो ठीक है अपका कई से देखें पहला नहीं है ठीक है कहीं से कम जरूर हुआ है लेकिन कहीं एक्स्ट्रा कलर नहीं गया त अपसमें और उसमें फर्क देखें तो इंशालला आपको समझा जाजाएगी ठीटे जजाकर लाखेरा